नमस्कार दोस्तों, वास्तु के अनुसार घर के द्वार पर पैडियां कितनी, किस दिशा में होना शुभ माना जाता है, आइए जानते हैं विस्तृत जानकारी। जी हाँ दोस्तों, घर में कई प्रकार के वास्तु दोष होते हैं, जिनमें से मुख्य रूप से पैड़ियों का यानी सीढ़ियों का जिसको बोलते हैं या स्टेप्स को बोलते हैं या staircase कह सकते हैं, इसका बहुत बड़ा दोष माना गया है। यदि गलत दिशा में हो, गलत संख्या में हो और गलत जगह पर हो और उनके नीचे कोई गलत चीज़ रख रखी है या कुछ बनाया हुआ है तो इसका बहुत बड़ा दोष माना गया है वास्तुशास्त्र के अनुसार। इसलिए आइए आज इस विषय में पूरी जानकारी चाहते हैं, जानते हैं। काफ़ी लोग इस मामले में बहुत परेशान होते हैं और हर किसी को पूछते फिरते हैं। तो आइए, वास्तुशास्त्र में घर के हर हिस्से के लिए नियम बनाए गए हैं, जिनसे परिवार में प्रेम भाव बना रहता है और समृद्धि भी घर में आती है। वहीं अगर वास्तु दोष होता है तो कितनी भी मेहनत करने उसका फल पूरा नहीं मिलता है। इससे अवसाद और मानसिक तनाव बढ़ जाता है। इसलिए हर इंसान चाहता है कि उसके घर में किसी भी तरह का कोई वास्तु दोष ना हो। घर के वास्तु में सीढ़ियाँ भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। सीढ़ियाँ घर में नकारात्मक और सकारात्मक ऊर्जा भी लाती हैं और इसका सीधा असर घर में रहने वाले लोगों पर पड़ता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में सीढ़ियाँ हमेशा नैऋत्य यानी दक्षिण पश्चिम, दक्षिण या पश्चिम दिशा में रखें। इस दिशा में सीढ़ियाँ होना उत्तम माना जाता है। इससे घर में प्रगति होती है और सुख शांति बनी रहती है। वहीं उत्तर पश्चिम दिशा का चयन भी सीढ़ियों के निर्माण के लिए सही माना जाता है। कभी भी मुख्य दरवाजे के सामने उत्तर दिशा या फिर ईशान कोण में सीढ़ियाँ नहीं बनानी चाहिए। माना जाता है कि इससे घर में रहने वाले सदस्यों के हाथ से अच्छे मौके छूट जाते हैं और आमदनी भी घटती है। साथ ही ये हार्ट संबंधी समस्या का न्योता भी देती है। सीढ़ियाँ हमेशा विषम संख्या में होनी चाहिए, जैसे सात, ग्यारह, पंद्रह, उन्नीस आदि। घर में विषम संख्या में सीढ़ियाँ खुशियाँ बनाए रखती हैं और मकान मालिक के विकास और लोकप्रियता में वृद्धि करती हैं। आमतौर पर घर में सत्रह सीढ़ियाँ शुभ मानी जाती हैं। अब बात करते हैं कि सीढ़ियों के नीचे क्या नहीं होना चाहिए। सीढ़ियों के नीचे किचन, बाथरूम या फिर फिश एक्वेरियम ना रखना चाहिए। कोशिश करें कि इन सभी चीज़ के लिए अन्य विकल्प का इस्तेमाल करें। इससे ना केवल आर्थिक स्थिति कमज़ोर होती है, बल्कि परिवार वालों की सेहत पर अशुभ प्रभाव पड़ता है। साथ ही धन एकत्रित करने में काफ़ी परेशानी आती है, इसलिए सीढ़ियों के नीचे जल से संबंधित कोई भी चीज़ ना रखें।
अगर सीढ़ियाँ गलत दिशा में बनी हुई हैं और तोड़फोड़ की संभावना नहीं है या संभव नहीं है तो वास्तुशास्त्र में इसका भी उपाय बताया गया है। आप सीढ़ियों पर स्टोन पिरामिड की स्थापना कर सकते हैं। ये पिरामिड सीढ़ियों की वजह से उत्पन्न हो रहे वास्तु दोष को ख़त्म करेगा और नकारात्मक ऊर्जा को दूर करेगा। सीढ़ियाँ हमेशा चौड़ी, उचित रोशनी देने वाली होनी चाहिए। सीढ़ियों के आरंभ और अंत में द्वार होना चाहिए। साथ ही सीढ़ियों के नीचे जूते, चप्पल या फिर बेकार का सामान नहीं रखना चाहिए। ऐसा होने से बच्चों के स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आता रहता है और मकान मालिक भी परेशानी भुगतता रहता है। आपके घर में सीढ़ियाँ किस प्रकार से हैं, किस जगह पे हैं और कितनी हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि हम आपके हर समस्या का समाधान अपने वास्तुशास्त्र के जानकारी के अनुसार कर सकें। ये सारी जानकारियाँ आपको वास्तुशास्त्र में लिखी हुई बातों पर आधारित, कुछ मान्यताओं पर आधारित दी जा रही हैं। हम इनकी सत्यता की पुष्टि नहीं कर पा रहे हैं। नमस्कार।